Hello students, welcome to home study. कैसे हैं आप सब? तो आज हम पढ़ने वाले हैं आज हम पढ़ने वाले हैं matterinoursurroundings वाला चैप्टर और हम पढ़ रहे थे प्रॉपर्टीज ऑफ गैशियस स्टेट। हमने लास्टली प्रॉपर्टीज ऑफ लिक्विड्स और प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड स्टेट पढ़ा। तो ये थर्ड जो हमारा स्टेट होता है गैशियस स्टेट, इसके इसकी प्रॉपर्टीज भी हम देखते हैं। तो पहला तो ये होता है कि तो ये हाईली कंप्रेसिबल होते हैं, यानी इन्हें हम इजीली कंप्रेस कर सकते हैं। LPG liquid LPG liquefied petroleum gas, CNG होता है compress natural gas as we get in our home cylinders और हॉस्पिटल्स। तो हमारे होम सिलेंडर्स और हॉस्पिटल्स में बेसिकली सीएनजी प्रेजेंट होता है। So they are used as fuel in these days in vehicles also. The particles of aroma of food mix with particles of air spread from kitchen reaches and far, even farther away. जब आपके घर खाना बन रहा होता है तो आपने देखा है कि बहुत दूर से भी आपको खुशबू आ जाती है। किसी के भी घर पे खाना बन रहा है तो आपको बड़ी दूर से खुशबू आ जाएगी और आप जज कर लेते हो कि अच्छा आज इनके घर पे कुछ स्पेशल है, आज इनके घर पे ये बन रहा है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो हॉट कुक्ड फूड होता है उसमें काइनेटिक एनर्जी, उसके जो गैशियस पार्टिकल्स होते हैं उसका काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा होता है, जिसके कारण उस उनके पार्टिकल्स की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, तो वो बहुत ही कम समय पे बहुत ही ज़्यादा स्प्रेड हो जाते हैं अगर हम कोल्ड फूड से उसको कंपेयर करें तो। Very fast diffusion process they have, और इसीलिए इनका डिफ्यूजन प्रोसेस भी बहुत फास्ट होता है। डिफ्यूजन क्या होता है पिछली लेक्चर में मैंने आपको समझाया था, तो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप पिछली दी गई वीडियो की लिंक पे जाइए और वहाँ पे सारी चीज़ों को समझिए। In gaseous state the particles move about randomly at high speed. Due to this random movement the particles hit each other also and also walls of the container. तो इसमें बोला क्या है कि गैशियस स्टेट में जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ही रैंडमली बहुत ही हाई स्पीड से मूव करते हैं। यस, क्योंकि मैंने आपको बताया कि पार्टिकल्स जो गैशियस स्टेट में होते हैं उनके बीच में बहुत ही ज़्यादा स्पेस होता है, तो वो इजीली मूव कर सकते हैं, और क्योंकि उनके बीच में स्पेस ज़्यादा होता है तो वो हाई स्पीड से बहुत ही रैंडमली मूव कर पाते हैं, और उस रैंडम मूवमेंट की वजह से वो दोनों वो पार्टी उनके पार्टिकल्स एक दूसरे को हिट करते हैं। The pressure exerted by the gas particles per unit area on the walls of the container. तो क्योंकि वो एक दूसरे को पार्टिकल्स एक कंटेनर में हैं, तो ये पार्टिकल्स हैं जैसे ये एक दूसरे पे प्रेशर करेंगे तो ये ही उससे फिर एक प्रेशर क्रिएट होता है। तो गैशियस स्टेट में प्रेशर क्रिएट होता है। ये देखिए सॉलिड स्टेट है, सॉलिड स्टेट में पार्टिकल्स के बीच में स्पेस देखिए, लिक्विड में देखिए और गैस में देखिए, और कंपेयर करके मुझे बताइए कि क्या समझ में आया आपको।
यहाँ पे देखिए ये एक आइस है, ये एक वाटर है और ये एक बॉइलिंग वाटर है। तो यहाँ पे पार्टिकल्स के स्पेस देखिए, यहाँ पे और यहाँ पे देखिए, ये है सॉलिड, ये है लिक्विड, ये है गैस और यहाँ पे कंटेनर है देखिए। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए हैं और आप एक बार ये वीडियो को पॉज करके उन क्वेश्चंस को सॉल्व करके करने की कोशिश कीजिए। अगर आपको ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए या मुझे इंस्टा पे मैसेज कीजिए, तो मैं आपके लिए एक वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं इनके सोल्यूशंस भी बनाऊंगी। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है can matter change its shape. तो क्या मैटर अपने शेप को चेंज कर सकता है? तो उसमें जो सबसे पहला है कि टेम्परेचर का क्या इफ़ेक्ट होता है चेंज में, यानी अगर हमें मैटर के शेप को चेंज करना है तो उसमें अगर हम टेम्परेचर का रोल देखें तो टेम्परेचर का क्या रोल होता है उसमें। सो, सबसे पहले इसमें बताया गया है कि increase of temperature of solids increases kinetic energy, K is kinetic energy and hence increases speed of particles. तो यानी अगर हम किसी भी सॉलिड का टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो उसके पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ेंगे, जिसकी वजह से उनकी स्पीड बढ़ेगी। पहली चीज़ ये हुई। दूसरा क्या हो रहा है, energy supplied by the heat overcomes the forces of attraction between the particles. अब जो एनर्जी सप्लाई कर रहे हैं, यानी जो टेम्परेचर हम उसको एक्स्ट्रा दे रहे हैं, यानी टेम्परेचर को हम इंक्रीज कर रहे हैं ना, तो, तो उस इंक्रीज टेम्परेचर की वजह से पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक होता है। वो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया है कि हर पा-, पार्टिकल्स के बीच में ए, वो क्योंकि वो साथ में रहे तो उनके बीच में एक फोर्स होता है जिसे हम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कहते हैं, जिसकी वजह से वो दूर ना जा पाएँ। तो वो force of attraction of the particles होता है, तो वो उस एनर्जी से उनके बीच में आएगा। नेक्स्ट है particles then leave their fixed positions and start moving freely, यानी अब वो अपनी फिक्स्ड पोजीशन को छोड़ेंगे और वो अपने फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ओवरकम करने की कोशिश करेंगे, मतलब उनसे हटके, और वो उन्हें फ्रीली वो पार्टिकल्स मूव करने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट है temperature at which a solid melts to become a liquid at atmospheric pressure is called melting point. तो वो टेम्परेचर सॉलिड जिसमें सॉलिड मेल्ट होके लिक्विड बनता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, यानी प्रेशर एटमॉस्फेरिक ही होगा, यानी नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही रहेगा, तो उसको हम मेल्टिंग पॉइंट कहते हैं। तो आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा कि क्या स्टेप्स हो रहे हैं। Note, the melting point of a solid is an indication of the strength of force of attraction between its particles. तो इसका मतलब ये बोल रहा है कि जो मेल्टिंग पॉइंट होता है सॉलिड का, वो एक इंडिकेशन होता है कि उनके बीच में कितना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था, कि मतलब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इतना ज़्यादा था कि बहुत ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट है उनका, जिसके तब जाके वो पार्टिकल्स ने एस्केप किया, ओवरकम किया अपना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, या फिर उनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इतना कम था कि वो इजीली एस्केप कर गए उस सिचुएशन को और उस फोर्स को।
तो आई होप ये समझ में आया होगा। आइस का मेल्टिंग पॉइंट होता है 273.16 kelvin. The process of melting point, MP मतलब melting point, that is change of solid state into liquid state is known as a function. When a solid melts, its temperature remains the same, so where is energy go? अब इसमें एक क्वेश्चन आ गया है कि अगर सॉलिड मेल्ट हो रहा है और मेल्ट होने के बाद भी उसका टेम्परेचर सेम ही है, तो फिर उसकी वो जो हीट है वो एक्चुअली में गई कहाँ, वो एनर्जी उसकी कहाँ गई? तो इसमें ये लिखा है कि the heat energy gets, the heat gets used up in changing the state by overcoming the forces of attraction between the particles. यानी जो हमने हीट एनर्जी उसको दी, यानी जो हमने उस सॉलिड में टेम्परेचर दिया था, वो टेम्परेचर कहाँ यूज़ हो रहा है? वो टेम्परेचर एक्चुअली में यूज़ हुआ है उनके पार्टिकल्स के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उसको ओवरकम करने के लिए और उनके स्टेट को चेंज करने के लिए, ना कि उसका टेम्परेचर चेंज करने के लिए। तो इसीलिए उसका टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ। डायग्राम में मैंने यहाँ पे शो किया है, देखिए ये सॉलिड है, ये लिक्विड है, ये गैस है, कैसे इंटर कन्वर्ट हो रहे हैं वो। सॉलिड को मेल्ट करते हैं तो लिक्विड बनता है, लिक्विड को एवोपरेट करते हैं तो गैस बनता है, और गैस को का डिपोजिशन होता है तो सॉलिड बनता है। अगेन सॉलिड का सब्लिमेशन होता है तो डायरेक्ट गैस बनता है, गैस का कंडेंसेशन होता है तो लिक्विड बनता है, और लिक्विड का फ्रीजिंग होता है तो वो सॉलिड बनता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है, इसको ज़रा आप बना लीजिएगा अपनी नोटबुक पे और देख लीजिएगा कि क्या है। तीन चार बार आप बनाएंगे तो आपको लर्न भी हो जाएगा। और ये सारे जो टर्म्स है ना, sublimation, deposition, evaporation, condensation, melting, freezing, ये सारे याद हो जाएंगे। As this heat energy is also absorbed by ice without showing any rise in temperature, it is considered that it gets hidden as latent heat. तो latent heat एक न्यू वर्ड आया है और latent मतलब होता है छुपी हुई। सो, जैसे इसमें बात की गई है कि जो आइस होता है, आइस में latent heat होता है, तो वो लैटेंट हीट क्या होती है, जो पार्टिकल्स के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ओवरकम करती है और उसके स्टेट को चेंज करती है, तो उसको हम लैटेंट हीट बोलते हैं। The amount of heat energy that is required to change 1 kg of solid into liquid at atmospheric pressure at its melting point is known as latent heat of fusion. यहाँ पे एक अनदर इंपॉर्टेंट टर्म आया है students, latent heat of fusion. क्या होता है ये लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन? देखिए, जब भी हमारी बात की गई है कि ये वो अमाउंट ऑफ एनर्जी होती है जो 1 केजी ऑफ सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करती है और एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे उसकी और उसकी मेल्टिंग पॉइंट पे, तो जो जितनी एनर्जी की हमें रिक्वायर होती हो, रिक्वायरमेंट होती है, उसको हम लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन बोलते हैं। Hence particles in water at 0 degree have more energy as compare to particles in ice at same temperature. तो अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में कि वाटर ज़ीरो डिग्री पे है और आइस भी ज़ीरो डिग्री पे है, ठीक है, दोनों का केवल स्टेट अलग है पर टेम्परेचर सेम है, तो इसमें बताइए कि इन दोनों में सबसे ज़्यादा एनर्जी किसमें होगी। तो स्टूडेंट्स जो एनर्जी होगी वो हमारी वाटर में ज़्यादा होगी, क्योंकि वाटर ने इतनी एनर्जी एब्जॉर्व कर ली है, लेटेंट एनर्जी, जिसकी वजह से वो फ्रीली मूव हो सकता है, तो उसमें ज़्यादा एनर्जी होगी as compare to ice at the same temperature. अब that the temperature at which the liquid starts boiling at the atmospheric pressure, उसको हम बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं। तो बॉइलिंग पॉइंट अगेन एक इंपॉर्टेंट टर्म आया है जो कि मेल्टिंग पॉइंट की तरह ही है, लेकिन इसमें लिक्विड बॉयल, तो वो टेम्परेचर जिसमें liquid starts to boil at the atmospheric pressure, उसे हम बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं। So I hope this is understood. Boiling is a bulk phenomena. Bulk phenomena मैंने अपनी पिछले वीडियो में बताया हुआ है क्या होता है। अगर आप मेरी वीडियो पे पहली बार आके देख रहे हैं तो आप ज़रा, अ, matterinoursurroundings वाली प्लेलिस्ट पे जाइए और स्टार्टिंग से सारी वीडियोस को देखिए स्टूडेंट्स, तो आपको सारे टर्म्स क्लियर हो जाएंगे। एंड, uh, आपको फिर कोई डाउट अगर आ रहा है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं और मैं आपको वो सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगी। आप कमेंट्स में मुझसे पूछिए, Instagram ID मैंने जो अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया उसमें आप मुझे, अ, मैसेज कर सकते हैं। साथ ही साथ प्री-, Previous Video की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड की है, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। Particles of bulk of the liquid gain enough energy to change into vapour state. अब इसमें बोला है कि जो हम लिक्विड के अंदर इतनी एनर्जी होती है कि जब हम उसे बॉईल करते हैं तो वो वेपर स्टेट में कन्वर्ट हो जाती है। Particles in steam, that is water at 100 degree Celsius, have more energy than water at the same temperature. Again, water vapor और water में किसमें दोनों ही 100 डिग्री सेल्सियस में है, सेम टेम्परेचर में है, लेकिन दोनों में एनर्जी किसमें ज़्यादा होगी तो वाटर वेपर्स में। क्यों? क्योंकि उसने इतनी एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली है वाटर से, अ, कि वो फ्रीली मूव कर सकती है। This is because particles in steam have absorbed extra energy in the form of latent heat of vaporization. तो हमने वहाँ पे latent heat of fusion की बात की थी, अब हम latent heat of vaporization की बात करते हैं। Latent heat of vaporization होती है कि the amount of heat which is required to convert water into steam. Note SI unit of temperature is Kelvin, जिसे हम K से डिनोट करते हैं, and 0 degree is 273.16 Kelvin. तो ये भी वैल्यू याद करिएगा। सब्लिमेशन एक टर्म आया है। सब्लिमेशन क्या होता है? Change of state directly from solid to gas without changing into liquid और vice versa is called sublimation. तो सब्लिमेशन का मतलब होता है कि जब हम सॉलिड को गैस में डायरेक्टली कन्वर्ट करते हैं और बीच में लिक्विड का कोई फंडा नहीं आता तो उसको हम सब्लिमेशन कहते हैं। तो आप इसको देख लीजिए और लर्न कर लीजिए। अब यहाँ पे पूछा, अब यहाँ पे पूछा गया है effect of change of pressure. Pressure का अभी तक हम टेम्परेचर के चेंज का इफेक्ट देख रहे थे, अब हम प्रेशर के चेंज का इफेक्ट देखेंगे।
Applying pressure and reducing temperature can liquefy gases. तो गैसेस को हम कैसे लिक्विफाई कर सकते हैं, यानी तो अगर हम उस पर प्रेशर डालें और टेम्परेचर को उसके कम कर दें तो हम उसे लिक्विफाई कर पाएंगे, यानी गैस को हम लिक्विड में कन्वर्ट कर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पर एक चीज़ बताई है कि solid CO2 is stored in high pressure. जो हमारा CO2 होता है सॉलिड फॉर्म में, उसे बहुत ही हाई प्रेशर पे स्टोर्ड किया जाता है, so that it directly gets converted into gaseous state on decreasing the pressure. तो हम उसे बहुत हाई प्रेशर में रखते हैं और जैसे ही हम उसको लो प्रेशर में लाते हैं, स्टेट होता है वो तुरंत गैशियस स्टेट में चेंज हो जाता है to 1 atmosphere without coming into liquid state. This is the reason that solid carbon dioxide is known as dry ice. तो ड्राई आइस क्यों कहा जाता है सॉलिड CO2 को? क्योंकि वो इजीली कन्वर्ट हो जाता है सॉलिड से गैस स्टेट में प्रेशर कम करने पे, और उसे हम हाई प्रेशर पे स्टोर करते हैं। ये देखिए, ये है हमारा CO2 solid form में, जिसे हम ड्राई आइस बोलते हैं। Temperature and pressure determine the state of substance. Temperature और प्रेशर से हम स्टेट ऑफ सब्सटेंस को डिटरमाइन कर सकते हैं। Note SI unit of pressure is atmospheric, जिसको हम एटीएम से रिप्रेजेंट करते हैं। 1 ATM is equals to 1.0 into ten power five pascals. ये वैल्यू है, ये भी आप याद कर लीजिएगा। क्वेश्चंस हैं ये, आप ट्राई कीजिए इसको करने का, अगर नहीं समझ में आए तो पूछिए। The phenomena of change of liquid into vapours at any temperature below its boiling point is called evaporation. तो देखिए, बॉइलिंग पॉइंट से बिलो यानी बॉइलिंग पॉइंट से कम की बात की गई है। तो ये एवोपरेशन का मतलब होता है, ये एक ऐसा फिनोमिना होता है जिसमें लिक्विड वेपर्स में कन्वर्ट होते हैं, लेकिन किसी भी टेम्परेचर पे, और उसकी बॉइलिंग पॉइंट से कम होता है उसका टेम्परेचर, तो उसे हम एवोपरेशन कहते हैं। फैक्टर्स अफेक्टिंग एवोपरेशन, तो कौन से फैक्टर्स हैं जो एवोपरेशन को अफेक्ट करते हैं? सबसे पहला फैक्टर होता है इंक्रीज इन सरफेस एरिया, यानी अगर हम सरफेस एरिया इंक्रीज कर देंगे तो, तो इसमें क्या इफेक्ट बताया, increase in surface area is equals to increase in rate of evaporation, यानी अगर हमने सरफेस एरिया इंक्रीज कर दिया तो रेट ऑफ एवोपरेशन भी बढ़। पानी लीजिए और उस गर्म पानी को अगर आप एक प्लेट में रखें और एक ग्लास में रखें तो एवोपरेशन किस में ज़्यादा होगा वो आप इजीली बता सकते हैं। तो क्यों? क्योंकि सरफेस एरिया हमने इंक्रीज कर दिया। इंक्रीज इन टेम्परेचर, अगर हमने टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया तो रेट ऑफ एवोपरेशन भी बढ़ जाएगा। अगर हमने किसी चीज़, पानी है और पानी को हम बॉईल करते जा रहे करते जा रहे तो उसका रेट ऑफ एवोपरेशन भी बढ़ जाएगा। तो देखिए अगर कोई वाटर है हम उसको बॉईल कर रहे हैं तो उसका रेट ऑफ एवोपरेशन भी बढ़ेगा क्योंकि हम उसका टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं। थर्ड पॉइंट है डिक्रीज इन ह्यूमिडिटी। अब ये ह्यूमिडिटी क्या होती है? Humidity is amount of water vapours present in air, यानी हमारा जो एयर है उसमें कुछ वाटर वेपर्स भी प्रेजेंट होते हैं। क्यों प्रेजेंट होते हैं ये भी मुझे बताइए। देखिए इसलिए प्रेजेंट होते हैं क्योंकि हमारे जितना भी वाटर बॉडीज़ होती हैं ना जो हमारी अर्थ पे हैं, वहाँ से जब एवोपरेशन होता है तो वाटर के पार्टिकल्स निकलते हैं, वो वाटर के पार्टिकल्स कहीं नहीं जाते, वो हमारे एयर में ही प्रेजेंट रहते हैं। तो वो एयर में जो वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते हैं वो ह्यूमिडिटी बताती है। तो अगर वाटर वेपर्स ज़्यादा है तो ह्यूमिडिटी ज़्यादा होता है, वाटर वेपर्स कम है तो ह्यूमिडिटी कम होता है। आपने देखा होगा समुद्री इलाके में अक्सर ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि उस वहाँ उसके एयर में वाटर वेपर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। तो अगर ह्यूमिडिटी ज़्यादा है तो एवोपरेशन कम होगा। हाँ बिल्कुल, क्योंकि अगर ह्यूमिडिटी ज़्यादा है इसका मतलब आपके एयर में जो वाटर के पार्टिकल्स हैं वो ज़्यादा हैं, तो जब आपका ऑलरेडी आपका जो एवोपरेशन स्टार्ट होने वाला है तो यानी आपके जो वाटर वेपर्स हैं वो एयर पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, तो वो जाएंगे जाएंगे कहाँ अगर ऑलरेडी आपके एयर में वाटर पार्टिकल्स प्रेजेंट ही हैं। तो इसीलिए ह्यूमिडिटी अगर ज़्यादा हुई तो एवोपरेशन कम हो जाता है। फोर्थ पॉइंट बताया है अगर इंक्रीज इन विंड स्पीड, तो अगर हमने विंड की स्पीड यानी हवा बढ़ा दी, तो अगर हमने हवा बढ़ा दी तो एवोपरेशन भी बढ़ जाएगा। देखिए इसका बेस्ट एग्जांपल है कि अगर आपको कपड़े सुखाने हैं तो अगर बहुत तेज़ हवा चल रही है और आपने अपने कपड़े बाहर रख दिए तो वो सूख जाते हैं, उसके पानी तो बहुत जल्दी ही उड़ जाता है क्योंकि एवोपरेशन बढ़ जाता है। अब इसमें क्वेश्चन है कि how does evaporation causes cooling, evaporation से कूलिंग कैसे होता है? देखिए in an open vessel the cooling, इसका मतलब ये है कि कोई भी गर्म चीज़ है तो अगर आपने उसको रखा तो वो एवोपरेट होकर कैसे कूल हो रहा है। तो उसका एग्जांपल आप डेली लाइफ में देखते हैं, आप गर्म खाना ले रहे हैं तो वो आप उसको अगर आप छोटे बर्तन में रखेंगे तो वो जल्दी ठंडा नहीं होता, बट अगर अगर आप उसे बड़े बर्तन में रखेंगे तो वो जल्दी ठंडा हो जाता है। तो इसका रीज़न यही है कि एवोपरेशन होगा तो कूलिंग जल्दी होगा। In an open vessel the liquid keeps on evaporating. Open vessel में लिक्विड तो बहुत ही आसानी से एवोपरेट हो जाएगा, तो पार्टिकल्स जो होंगे वो liquid absorbs energy from the surrounding. This absorption of energy from the surrounding makes the surrounding cool. Surrounding के का जो टेम्परेचर है उससे जब आपका मान लीजिए आपके प्लेट में कुछ गर्म चीज़ है, पानी है गर्म, तो फिर वो जब उस उसको एब्जॉर्ब करेगा तो वो ठंडा हो जाएगा। तो ये एवोपरेशन से ही पॉसिबल हुआ। तो क्वेश्चन एक आया है, why should we wear cotton clothes in summer. हम गर्मियों में कहते हैं ना कॉटन का कपड़ा पहनो, कॉटन का कपड़ा पहनो, तो ऐसा क्यों कहते हैं? देखिए पहला इसका रीज़न है कि cotton is a good absorber. Cotton बहुत ही अच्छा एब्जॉर्बर होता है ऑफ वाटर का, तो helps in absorbing the sweat and exposing it to the atmosphere for easy evaporation. यानी अगर मान लीजिए आपने ये कॉटन का एक कपड़ा पहना है और आपकी बॉडी में स्वेट था, तो आपने कॉटन का कपड़ा जब पहना तो वो स्वेट जो है वो कॉटन एब्जॉर्ब कर लेगा, एब्जॉर्ब करके वो बाहर के एटमॉस्फेयर के साथ उसे एक्सपोज करेगा और एवोपरेशन होगा और उस एवोपरेशन से जो स्वेट के जो वाटर है वो एवोपरेट यानी उड़ जाएगा और आपको जो है कूलिंग इफेक्ट देगा बॉडी में। The heat energy equals to latent heat of vaporization is absorb from body leaving body cool. यानी जो हीट एनर्जी है वो लैटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन के इक्वल हो जाएगी और बॉडी को कूल करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why do we see water droplets on the outer surface of glass containing ice cold water. यानी अगर आपके पास पानी का एक ग्लास है जिसमें बहुत सारा बर्फ़ है और पानी है, बहुत ठंडा पानी है, तो थोड़ी देर में आप देखेंगे कि थोड़ी देर बाद उसके ऊपर एक छोटे-छोटे पानी की ऐसे बूंदे ड्रॉपलेट्स बन जाती हैं। तो ऐसा क्यों होता है कि the water vapour present in air, अब देखिए आपका ये एयर है, यहाँ पे कुछ, यहाँ पर वाटर वेपर प्रेजेंट है, on coming in contact with cold glass of water, अब ये जो है ये कोल्ड ग्लास ऑफ वाटर के साथ कॉन्टैक्ट में आ रही हैं, तो वो क्या हो जाएंगी, वो लिक्विड, वो लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट हो जाएंगी। तो वो लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट हो जाएंगी, इसीलिए वो बाहर ऐसे वाटर के ड्रॉपलेट्स में बन जाती हैं। क्यों? क्योंकि ये टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से हो रहा है। तो ये क्वेश्चंस हैं, ये क्वेश्चंस आप ट्राई कीजिए सॉल्व करने के लिए। तो matterinoursurroundings वाला चैप्टर भी हमने आज कंप्लीट कर दिया है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ, और तब तक के लिए आप पढ़ाई करते रहिए और क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। अगर आपसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है तो आप मुझसे पूछिए। मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आपको पसंद आया तो, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा साथ ही साथ, तो आपको जो नई वीडियोस अब मैं अपलोड कर रही हूँ वो आपको आपके स्क्रीन पे ही दिख जाएंगी। And thank you, thanks for watching, take care of yourself and bye bye.